हेलो दोस्तों, Drishti IAS के news on map प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम यहाँ पर बीते सप्ताह में जो भी प्रमुख खबरें रही होंगी एक न्यूज़ में और साथ ही किस एरिया से वो संबंधित, उन सभी को आज मैप पर देखेंगे। तो पहले हम शुरू करते हैं बीते जो एपिसोड्स थे उसमें जो भी हमने अभ्यास प्रश्न आपको दिए थे, लगभग पिछले दो एपिसोड्स के अभ्यास प्रश्न आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो पहले देखते हैं एक अभ्यास प्रश्न को। आपसे पूछा गया था कि गुरुत्वीय त्वरण यानी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी में जी का आभासी मान विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर जाने पर बढ़ता है, ठीक है। यदि गुरुत्वीय त्वरण का मापन हर बार समुद्र तल पर किया जाता है तो निम्नलिखित में से किस स्थान पर गुरुत्वीय त्वरण का आभासी मान सर्वाधिक होगा? तो बेसिकली ये सवाल आपसे जो पूछा गया था, पृथ्वी को दिखाते हुए विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर जाने पर ऐसा कहा गया है कि ग्रेविटी का मान बढ़ता है। तो इसमें जो बेसिक फिजिक्स जो समझने वाली है वो यही है कि यहाँ पर बात की जा रही दरअसल अपकेंद्रीय बल की। तो विषुवत रेखा के नज़दीक जो अपकेंद्रीय बल होता है वो सर्वाधिक होता है और वहाँ से जैसे ही आप ध्रुवों की ओर जाएंगे तो उसमें गिरावट आती जाती है, ठीक है। तो जी का मान ध्रुवों की ओर कम होगा बजाय विषुवत वृत्त के। तो यहाँ पर जिन शहरों के नाम दिए हुए हैं आपको उनको इसी आधार पर समझना होगा उनकी लोकेशन, कि किस शहर की लोकेशन पोल्स के नज़दीक है या फिर कौन से शहर यहाँ पर विषुवत रेखा के नज़दीक है। इसी हिसाब से आपको इसका उत्तर मिल पाएगा। तो पहले हम शुरू करें Nairobi, Copenhagen, Brisbane और Durban को देखते हुए। तो ये जो आप देख रहे हैं रेखा, ये इक्वेटर की है, ठीक, थोड़ा सा टेढ़ी मेढ़ी हो सकती है और इसको सीधी बनाते हैं ऐसे। तो यहाँ पर है Nairobi, ठीक है, Africa का हिस्सा है। तो Nairobi किसके नज़दीक है? इक्वेटर के नज़दीक। तो यहाँ पर जो अपकेंद्रीय बल होगा वो सबसे ज़्यादा होगा, यानी कि जो गुरुत्वीय त्वरण का मान होगा वो कम होगा। दूसरा शहर है Durban और एक यहाँ पर दिख रहा है Brisbane. इनको अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये 30 डिग्री साउथ की ओर लगभग लगभग मौजूद है। Durban तो है ही, प्लस 30 डिग्री साउथ के थोड़ा सा उत्तर में Brisbane है। अब अगला शहर है Copenhagen, मतलब नाम यहाँ दिया हुआ है डेनमार्क की राजधानी। तो ये सबसे ज़्यादा नज़दीक है ध्रुवों के। आप देख रहे हैं कि 60 डिग्री नॉर्थ ये मौजूद है। तो जो जी का मान होगा वो सबसे ज़्यादा कहाँ होगा, यानी गुरुत्वीय त्वरण का जो मान होगा एक्सेलरेशन का, वो सबसे ज़्यादा होगा।
पोल्स के नज़दीक यानी Copenhagen, जो कि सबसे ज़्यादा नज़दीक है, तो इसका सही जवाब यही है। चलिए अगला एक अभ्यास प्रश्न पूछा गया था कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट है, बास जलसंधि ऑस्ट्रेलियाई आल्प्स को तस्मानिया से अलग करती है। दूसरा स्टेटमेंट क्या कहता है, मकर रेखा Australia से होकर नहीं गुजरती है। तो पूछा गया है कौन से सही नहीं है। हम जब ये जान पाएंगे कौन सा सही है तो पता चल जाएगा कौन सा सही नहीं है, केवल एक, केवल दो, दोनों या फिर कोई नहीं। तो बास जल संधि को देखें कि कि ऑस्ट्रेलियाई आल्प्स को तस्मानिया से अलग करती है या नहीं। तो ये मैप आप देख रहे हैं Australia का, इसके प्रमुख क्षेत्र यहाँ पर दिए हुए हैं। यहाँ पर दी हुई है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, और ये जो हिस्सा मार्क किया हुआ है ये है ऑस्ट्रेलियन आल्प्स का। तो यहाँ पर है तस्मानिया, और तस्मानिया और Australia के मेनलैंड के बीच में है बास जलसंधि। तो जो ऑस्ट्रेलियन आल्प्स है उसको और तस्मानिया को बास जलसंधि अलग करती है, यानी कि ये स्टेटमेंट एकदम सही है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है मकर रेखा Australia से होकर नहीं गुजरती है, इसको देख लें। तो इस मैप में हमें दिख रही है कि ये वाली जो रेखा है ये मकर रेखा है, Australia से होकर जाती है, यानी कि ये वाला जो स्टेटमेंट हुआ ये गलत है। पूछा भी गया है कौन सा सही नहीं है, यानी कौन सा गलत है। कौन सा गलत है? केवल दो, ऑप्शन बी। ठीक है, चलिए चलिए तो आज के सेशन का पहला सवाल हम देखें, एक खबर से ही शुरू करते हैं। खबर क्या है? हाल ही में मिलिशिया समूहों के द्वारा लगातार हिंसक कार्रवाइयों के कारण कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य यानी डेमोक्रेट डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो, जिसको डीआरसी भी कहते हैं, उसका एक उत्तर पूर्वी प्रांत है इतूरी, वो खबरों में बना रहा। आपने इस बार के यूपीएससी के एग्जाम में ये भी देखा होगा, जो प्रीलिम्स का एग्जाम पाँच जून को हाल ही में हुआ है, कि उसमें कुछ जो सवाल बनाए गए थे उसमें खबरों का भी जिक्र कर दिया गया था। तो अगर खबर पर भी एक बार आप नज़र रखते हैं तो ये भी आपको परीक्षाओं में मिल सकता है। ठीक, तो युग्म कौन कौन से हैं? यहाँ पर कुछ क्षेत्र दिए हुए हैं, क्षेत्र या प्रांत, यहाँ पर संबंधित देश आपको बताना है। जैसे अगर हम देखें, Kharkiev का मिलान है यूक्रेन से, ब्रिटिश कोलंबिया संयुक्त राज्य अमेरिका, सिस्तान बलूचिस्तान इराक और हेलमंद ईरान। बताना है कि कौन से सुमेलित हैं। तो Kharkiev दिया हुआ है यूक्रेन, तो ये एकदम सही है। Kharkiev इस बार बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा है Russia यूक्रेन के वॉर के दौरान, तो ये यूक्रेन में ही है। अगला है ब्रिटिश कोलंबिया, संयुक्त राज्य अमेरिका लिखा हुआ है, इसको देखें तो ये हिस्सा है ब्रिटिश कोलंबिया का, और ये संयुक्त राज्य अमेरिका का हिस्सा नहीं है, ये कनाडा का ही एक हिस्सा है, कनाडा का एक प्रांत है। और यहाँ पर ही है वैंकूवर, यानी ट्रांस कैनेडियन रेल मार्ग जो है वैंकूवर से होकर के जाता है। इस बात को याद रखिएगा, इस तरह से बॉर्डर है और यहाँ तक लगभग पूरे क्षेत्र को पश्चिमी कनाडा से पूर्वी कनाडा तक को जोड़ता है। तो ये भी ये वाला गलत है क्योंकि ये कनाडा में है। अगला सिस्तान बलूचिस्तान इराक और हेलमंद ईरान, इसको देखें।
तो ये हिस्सा है सिस्तान और बलूचिस्तान का, जो कि ईरान के पूर्व, दक्षिण पूर्वी एक प्रांत है इसका। और यहाँ पर आपको देख सकते हैं आप, ये वाला जो हिस्सा है ये पाकिस्तान का है। तो पाकिस्तान का लगभग बलूचिस्तान प्रांत इस तरफ है। यहाँ पर आपको पता होगा ग्वादर पोर्ट इस क्षेत्र में जो चीन विकसित कर रहा है, और हम यानी कि भारत विकसित कर रहा था Chabahar port. Chabahar port Sistan Baluchistan प्रांत में ही विकसित किया जा रहा था। तो ये इराक दिया हुआ है, जबकि ये ईरान है, तो ये भी गलत है। अगला है हेलमंद, जिसको कहा गया है ईरान, तो ये ईरान का हिस्सा नहीं है बल्कि ये अफगानिस्तान का एक शहर है हेलमंद, ठीक है, एक प्रांत है। तो इस हिसाब से ये वाला जो स्टेटमेंट यहाँ पर मिलान के रूप में दिया है ये भी गलत है। पूछा गया है कौन से सुमेलित हैं, केवल एक, एक ही सुमेलित है, ठीक है। चलिए अगला सवाल, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र के एक अंग UNOCHA यानी the UN office for the coordination of humanitarian affairs ने दावा किया है कि Myanmar में व्याप्त राजनीतिक संकट के बीच एक मिलियन से भी अधिक लोगों को पलायन करना पड़ा। अब जो स्टेटमेंट दिए हुए हैं उनको देखते हैं। तो Myanmar वैश्विक रूप से प्रसिद्ध गोल्डन ट्रायंगल का भाग है। दूसरा, शान का पठार इरावदी नदी के बाएं किनारे से लगा हुआ है, बताना है कौन से सही है। पहले स्टेटमेंट से शुरू करें, गोल्डन ट्रायंगल कहाँ पर है? तो ये आपको एशिया का मैप बेसिकली दिखाया गया है प्रमुख रूप से। ये हमारा प्यारा भारत है यहाँ पर, और ये हिस्सा है Myanmar का, Myanmar, थाईलैंड, लाओस और कुछ हिस्सा वियतनाम का। यहाँ पर आप ट्रायंगल देख रहे हैं, ये है गोल्डन ट्रायंगल। तो गोल्डन ट्रायंगल का Myanmar हिस्सा है, ये बात सही है, Myanmar, थाईलैंड, लाओस और थोड़ा सा पार्ट वियतनाम का भी। इसी तरह का एक और शब्द उपयोग में लाया जाता है गोल्डन क्रिसेंट, आपने कई बार सुना भी होगा इसके बारे में, यानी स्वर्ण चंद्र। तो इसमें कौन कौन से देश शामिल हैं? ईरान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान, ठीक है। तो ये जो क्षेत्र है बेसिकली क्यों प्रसिद्ध थे? ये प्रसिद्ध इसलिए हैं क्योंकि यहाँ पर अफीम का व्यापार किया जाता है, खासकर अफीम के कई सारे जो व्यापार अवैध कार्यों से संबंधित हैं या अवैध व्यापार हैं वो इससे जोड़ करके देखे जाते हैं, ठीक है। तो पहला वाला सही है। दूसरा कहा है शान का पठार इरावदी नदी के बाएं किनारे से लगा हुआ है, इसको देखें तो ये Myanmar का हिस्सा है क्योंकि इरावदी नदी Myanmar के अंतर्गत आती है, ये है। और ये जो हिस्सा मार्क किया हुआ है ये है शान का पठार, तो ये भी सही है, बाएं किनारे से लगा हुआ है। इसमें आप ये भी समझिए कि अगर हमें ऊपर से देखने पे मैप को अगर हम सामने से देखें तो हमें लग रहा है कि दाईं ओर है, लेकिन इसको कैसे देखा जाता है इस तरह के क्षेत्रों को? नदी की जो धारा है वो किस दिशा में प्रवाहित हो रही है, मतलब दक्षिण की ओर जा रही है। फिर अगर आप नदी की धारा की दिशा में खड़े होकर के देखेंगे तो जो आपका बायां और दायां हाथ है, बायां हाथ आपका बाईं ओर इशारा करेगा, दायां हाथ दाहिनी ओर, तो ये बाईं ओर एरिया आएगा। ठीक, चलिए इसका ऑप्शन सी सही जवाब है। ये मत सोचिएगा कि बहुत छोटी छोटी बातें बता रहे हैं, हालांकि ठीक है, समझना जरूरी भी है, इस तरह से भी कभी कंफ्यूजन हो सकता है। हाल ही में कैरिबियाई देश डोमिनिकन रिपब्लिक के पर्यावरण एवं प्राकृतिक संसाधन मंत्री थे ऑरलैंडो जॉर्ज मेरा, तो उनके ही कार्यालय में उनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई। ठीक, तो क्या है यहाँ पर सवाल, कुछ द्वीप, द्वीप समूह और द्वीपीय देश दिए हुए हैं, आपको उनकी अवस्थिति को उनसे मैचिंग का जो सवाल है उसको मैच कराना है। Bermuda कहा गया है कैरेबियन सागर, फेरो द्वीप समूह उत्तरी अटलांटिक महासागर, डोमिनिका मैक्सिको की खाड़ी और अलेक्जेंडर आर्किपेलागो दक्षिणी प्रशांत महासागर। ये लगभग लगभग यूपीएससी के इस बार का जो ट्रेंड रहा युग्म वाला, उसी से मिलता जुलता सवाल है कि उपर्युक्त में से कौन कितने युग्म सही हैं। यानी कि आपको अब ये नहीं बताना है कि ये वाला सही है ये वाला, आपको ये बताना है अगर दो सही है तो आपको बताने दो युग्म, अगर एक युग्म सही है तो एक युग्म। तो देखते हैं Bermuda कैरेबियन सागर वाला हिस्सा है या नहीं। तो Bermuda यहाँ पर है, जो बेसिकली अटलांटिक महासागर का हिस्सा है, ना कि यहाँ पर कैरेबियन का डायरेक्टली हिस्सा बनता है, सीधा अटलांटिक से जुड़ा हुआ है। ये वाला गलत है। अगला है फेरो द्वीप समूह उत्तरी अटलांटिक महासागर, इसको देखें तो फेरो आइलैंड यहाँ पर है, ठीक, जो कि उत्तरी अटलांटिक का हिस्सा है और अपने आप में एक स्वायत्त क्षेत्र है। हालांकि हिस्सा किसका है, किस देश के अंतर्गत आता है, डेनमार्क के अंतर्गत, तो इसको हम सही कर देते हैं। अगला है डोमिनिका, और कहा गया है कहाँ है, मैक्सिको की खाड़ी में। तो डोमिनिका यहाँ पर है, ये मार्क किया हुआ है। और मैक्सिको की खाड़ी कहाँ है, ये है मैक्सिको और ये है मैक्सिको की खाड़ी, तो बहुत दूर है ये, लगभग अटलांटिक महासागर और कैरेबियन सागर की सीमा पर है, ये भी गलत हो गया। अगला अलेक्जेंडर आर्कीपेलागो दक्षिणी प्रशांत महासागर, तो अलेक्जेंडर आर्कीपेलागो यहाँ पर है, जो कि बेसिकली Alaska का हिस्सा है, और Alaska आप जानते हैं कि यूएसए का भाग है। इसमें कहा, क्या कहा है कि दक्षिणी प्रशांत महासागर, तो दक्षिणी नहीं है, ये उत्तरी प्रशांत महासागर का हिस्सा है, तो ये गलत है। सही कितने हैं, केवल एक युग में यहाँ पर सही है, जो कि दूसरा वाला है, ऑप्शन ए। ठीक है, चलिए, हाल ही में कजा कजाकिस्तान में संविधान संशोधन के लिए एक जनमत संग्रह कराया गया है, जिसके बाद यह माना जा रहा है कि संविधान के लगभग एक तिहाई जो प्रावधान है उनमें बदलाव हो सकता है। तो कजाकिस्तान की लोकेशन बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। देखें।
कजाकिस्तान मध्य एशिया का एकमात्र देश है जो रूस के साथ सीमा साझा करता है। अगला, Amu Darya और सिर दरिया नदियां पामीर के पठार से निकलती हैं और कजाकिस्तान से भी प्रवाहित होते हुए अरल सागर में मिल जाती हैं। आपको क्या बताना है कि कौन सा या कौन से कथन सही है। तो पहला कहा गया है कजाकिस्तान मध्य एशिया का एकमात्र देश है जो रूस के साथ सीमा साझा करता है। ये लोकेशन है कजाकिस्तान की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये लगभग सभी तरफ से रूस से घिरा हुआ है। और मध्य एशियाई देशों में आप जानते ही हैं कौन कौन से देश आते हैं, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ताजिकिस्तान और किर्गिस्तान। तो ये जो क्षेत्र है मध्य एशियाई क्षेत्र है। इसमें जो कजाकिस्तान है वो पूरी तरह से रूस से घिरा हुआ है, मतलब पूरी तरह से का मतलब इसी की सीमा केवल रूस से लगती है मध्य एशियाई देशों के अंतर्गत। क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखेंगे जो मंगोलिया है, ये मंगोलिया और कजाकिस्तान के बीच में हल्का सा हिस्सा चीन और रूस का बॉर्डर है, यानी ये डायरेक्टली टच नहीं है। तो केवल कजाकिस्तान ही है जो रूस के साथ मध्य एशियाई देशों के अंतर्गत सीमा साझा कर रहा है। ये स्टेटमेंट सही है। अगला कहा गया है Amu Darya और सिर दरिया नदियों के बारे में, जो कि पामीर के पठार से निकलती हैं और कजाकिस्तान से भी प्रवाहित होते हुए अरल सागर में मिल जाती हैं। इसको देखें तो एक बार बोर्ड साफ कर लें। ये जो हिस्सा है ये वाला बेसिकली ये लद्दाख का यहाँ पर हिस्सा है जिसको हम गिलगित बाल्टिस्तान कहते हैं। इसके जस्ट उत्तर वाला हिस्सा ये पामीर का पठार है और यहाँ से ही निकलती है Amu Darya नदी, जो कि अफगानिस्तान और ताजिकिस्तान के बीच में कुछ सीमा बनाती है, फिर उत्तर पश्चिम की ओर बहते हुए यहाँ जाकर अरल सागर में मिल जाती है। दूसरी है सिर दरिया नदी, वो भी यहीं से निकलती है पामीर के पठार से और इस तरह जाते हुए अरल सागर में गिर जाती है। लेकिन जो Amu Darya नदी है वो कजाकिस्तान में नहीं बहती, ठीक है, सिर दरिया नदी बहती है, लेकिन स्टेटमेंट में लिखा हुआ है कि दोनों नदियां, यानी कि ये दोनों ही नदियां कजाकिस्तान से प्रवाहित होते हुए जाती हैं, ऐसा नहीं है। Amu Darya नहीं जाती जबकि सिर दरिया जाती है, यानी ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। तो कौन से कथन सही हो जाएंगे? ऑप्शन ए, केवल एक। ठीक, चलिए अगली खबर। हाल ही में माली की सैन्य सरकार ने यह भरोसा दिलाया है कि मार्च 2024 तक नागरिक सरकार को सत्ता हस्तांतरित कर दी, कर दी जाएगी। हालांकि समय लंबा है, मार्च 2024 तक देखा जाएगा तब तक, लेकिन सवाल क्या है, तीन स्टेटमेंट दिए हुए हैं, आपको बताना है कि कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट क्या कहता है, महान अफ्रीकी भ्रंश यानी ग्रेट अफ्रीकन रिफ्ट वैली घाटी का विस्तार दक्षिण Africa तक है। दूसरा, लिशोथो या लिसोथो विश्व का एकमात्र देश है जो चारों ओर से एक ही देश से घिरा हुआ है। उसके अलावा एटलस पहाड़ियां Africa के उत्तर पश्चिमी भाग में अवस्थित हैं। तो महान अफ्रीकी भ्रंश यानी ग्रेट अफ्रीकन रिफ्ट वैली घाटी का विस्तार दक्षिण Africa तक है या नहीं, इसको देखें। यहाँ पर दोनों मैप दिए हुए हैं जिसमें आप देख पाएंगे।
तो दक्षिण Africa को पहले हम यहाँ पर लोकेट करें कि कहाँ पर है। तो ये Africa के मैप में सबसे दक्षिण, जैसा नाम से ही पता चलता है, दक्षिण Africa यानी दक्षिणतम भाग उसका ये है, ठीक है। तो ये हिस्सा यहाँ पर इस तरह से आता है। अब अगर हम ग्रेट अफ्रीकन रिफ्ट वैली को देखें तो रिफ्ट वैली का मतलब हुआ भ्रंश घाटी। भ्रंश घाटियाँ कैसे बनती हैं आप जानते हैं कि जब पृथ्वी की टेक्टोनिक प्लेट्स में कोई भी क्रैक आता है उसकी वजह से इनका निर्माण होता है। तो ये जो हिस्सा है यहाँ पर आप देखें, अक्काबा की खाड़ी वाला हिस्सा और ये रेड सी का जो हिस्सा है ये भ्रंश घाटी का ही एक उदाहरण है। तो ये यहाँ से आते हुए ऐसे आई है भ्रंश घाटी और यहाँ पर लगभग यहाँ पर दो भागों में डिवाइड हो गई है, पहला यहाँ से, दूसरा यहाँ से और आगे यहाँ तक आती है। तो ये बेसिकली आती है मोजाम्बिक तक, यानी यहाँ तक इसका विस्तार है, ना कि दक्षिण Africa तक, ठीक है। तो ये वाला जो स्टेटमेंट है पहला, ये गलत है। अगला, लेसोथो विश्व का एकमात्र देश है जो चारों ओर से एक ही देश से घिरा हुआ है। तो लेसोथो कहाँ पर है? ये दक्षिण Africa के अंतर्गत अगर आप देखेंगे तो ये वाला लोकेशन लेसोथो का है जो चारों ओर से दक्षिण Africa से घिरा हुआ है। ऐसे देश को क्या कहते हैं? एनक्लेव कहते हैं। तो एनक्लेव है लेसोथो, लेकिन स्टेटमेंट में एक बात और लिख दी गई है कि विश्व का एकमात्र देश है। तो ये विश्व का एकमात्र देश नहीं है, तो ये विश्व का एकमात्र नहीं है। और कौन सा है? वेटिकन सिटी है और सैन मारिनो। सैन मारिनो दो और हैं जो कि यहाँ पर इस तरीके से एग्जिस्ट करते हैं। आपको बताना है कि वेटिकन सिटी और सैन मारिनो किस देश के अंतर्गत आते हैं, किस देश, कौन सा देश यानी इनको चारों ओर से घेरता है, ठीक है। कमेंट सेक्शन में जल्दी से आप बताइए। अगला देखें, अगला है एटलस पहाड़ियाँ Africa के उत्तर पश्चिमी भाग में अवस्थित हैं। तो कहाँ है एटलस पहाड़ियाँ? तो ये हिस्सा जो है एटलस पहाड़ियों का है और ये बात सही है कि उत्तर पश्चिमी भाग में ये मौजूद है, ये सही है। तो कितने सही हुए? ये गलत है, ये भी गलत है, केवल एक, यानी कि एक स्टेटमेंट सही है जो कि तीसरा है, यानी केवल तीस, केवल तीन, ये सही है। चलिए अगली खबर, हाल ही में रूस में पदस्थापित अमेरिकी राजदूत, क्या नाम है इनका, जॉन सालिवन ने कहा कि रूस को अमेरिका में स्थित अपने दूतावास को बंद नहीं करना चाहिए, ऐसा करना बड़ी भूल साबित हो सकता है। सवाल क्या बना, रूस और अमेरिका के संबंध बेसिकली यहाँ पर चर्चा में है। तो रूस और अमेरिका के बीच में जो भी ज्योग्राफिकल लोकेशंस हो सकती हैं उनको हम देखें। पहला स्टेटमेंट कहता है रूस अमेरिका के साथ समुद्री सीमा साझा करता है। तो एक सामान्य मैप में देखने में ऐसी चीज़ें नहीं दिखती, बहुत अलग अलग एरिया हमें दिखाई देते हैं कि रूस यहाँ है, अमेरिका यहाँ है, संयुक्त राज्य अमेरिका। लेकिन नहीं, अगर आप थोड़ा सा और पृथ्वी जो आपका ग्लोब है अगर आप उसको घुमा करके देखेंगे तो आपको ये एरिया दिखेगा जहाँ पर रूस का पश्चिमी एरिया और यहाँ पर जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है उसका ये वाला हिस्सा Alaska वाला आपस में बहुत नज़दीक हैं। और यहाँ पर है बेरिंग स्ट्रेट, जो इन दोनों ही हिस्सों के बीच में मौजूद है, और यहाँ पर है बेरिंग सागर। तो ये समुद्री सीमा साझा कर रहे हैं, ये बात सही है। अगला कहा गया है Alaska की खाड़ी रूसी और अमेरिकी भूभाग के बीच में विस्तृत है। इसको भी देखें तो Alaska की खाड़ी कहाँ है? ये है यहाँ। तो ये रूस और अमेरिकी जो भाग है उसके बीच में विस्तृत नहीं है, ये अमेरिका का Alaska और यहाँ पर कनाडा वाले हिस्से के बीच में है। ठीक है, जबकि अगर हम इस तरह से देखें कि रूस और अमेरिका के बीच में कौन सा जल क्षेत्र है तो बेरिंग सागर या फिर बेरिंग स्ट्रेट हम कह सकते हैं। तो ये वाला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। तो सही स्टेटमेंट का चुनाव करना है तो केवल एक सही है, ऑप्शन सी। ठीक, चलिए अगली खबर। हाल ही में Wadia institute of Himalayan geology के वैज्ञानिकों के एक समूह द्वारा किए गए एक अध्ययन में क्या पता चला है कि Himalaya में नमी से वंचित घाटियां वर्षा के प्रति संवेदनशील रूप से प्रतिक्रिया करती हैं। तो सवाल क्या बना है, कुछ भौगोलिक स्थल दिए हुए हैं और यहाँ पर उनसे जुड़ी विशेषताएं दी हुई हैं। आपको बताना है कि कौन से सुमेलित हैं और ये कहा क्या कहा है, कौन से युग्म सही है। पहला दिया हुआ है के टू, क्या कहा गया है, यह ट्रांस Himalaya की लद्दाख श्रृंखला का भाग है। इसको देखें तो यहाँ पर दोनों ही मैप दिए हुए हैं, पॉलिटिकल और ज्योग्राफिकल। तो के टू की लोकेशन अगर हम देखें तो के टू है यहाँ पर, ठीक, सियाचिन ग्लेशियर के थोड़ा सा उत्तर पश्चिम में। तो के टू किसका भाग है? ये लद्दाख Himalaya का भाग तो नहीं है, लद्दाख श्रृंखला का, ये भाग है कराकोरम श्रृंखला का। ठीक है, यहाँ पर नहीं दिख रहा होगा आपको, ये गलत हो गया। अगला क्या कहा गया है, सतलज यह एक पूर्ववर्ती नदी है। तो पूर्ववर्ती नदी का क्या मतलब हुआ कि ऐसी नदियां जो कि पार Himalaya या फिर ट्रांस Himalaya से निकलते हुए Himalaya के बाद यहाँ से निकलते हुए मैदानी भागों तक आती हैं। तो सतलज वाकई में एक पूर्ववर्ती नदी है जो कि यहाँ मानसरोवर झील के नज़दीक से राक्षस ताल के पास से निकलती है और आगे बढ़ते हुए इस तरह से आगे निकल जाती है। ठीक है, तो ये वाला जो मैच है ये सही है। अगला क्या कहा है, अटल सुरंग जम्मू और श्रीनगर को जोड़ने वाले राजमार्ग पर अवस्थित है। तो अटल टनल यहाँ पर है और जम्मू और श्रीनगर वाले जो राजमार्ग की बात है उसमें कौन सी है, उसमें है श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल, जिसको हम चनैनी नाशरी सुरंग के नाम से भी जानते हैं। तो अटल सुरंग कहाँ पर है? रोहतांग दर्रे का हिस्सा है।
और जो श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल है ये किसका हिस्सा है? बनिहाल दर्रे का। हो सकता है ऐसा भी कोई सवाल किसी भी परीक्षा में आपको मिल जाए। ठीक, तो ये जो स्टेटमेंट के अंतर्गत जो मिलान है ये गलत है। अगला, पिंडारी हिमनद नंदा देवी जैवमंडल आगार के निकट है, कहाँ पर है? ये यहाँ पर है। तो बेसिकली जो नंदा देवी वाला जो क्षेत्र है वो सही है। यहाँ पर पूछा है कि कौन कौन सी युग्म सही है, दूसरा और चौथा किसमें है? ये विकल्प आपको दिख रहा है ऑप्शन सी में, यानी ऑप्शन सी सही विकल्प है इसका। चलिए और और सवाल देखें। अगला जो खबर है वो क्या है? हाल ही में यह चर्चा में रहा कि इस साल के अगस्त तक अफ्रीकी चीतों का पहला बैच भारत आएगा, जिन्हें कुनो पालपुर वन्यजीव अभयारण्य में रखा जाएगा। खबर भी महत्वपूर्ण है कि कहाँ रखा जाएगा पता चल गया है। तो सवाल में क्या कहा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से संरक्षित क्षेत्र भारत की प्रधान मध्याह्न रेखा के पश्चिम में अवस्थित है? ऑप्शन कौन कौन से दिए हुए हैं? अचानकमार, अमरकंटक, जैवमंडल आगार, पलामू टाइगर रिजर्व, कुनो पालपुर वन्यजीव अभयारण्य और नवाबगंज पक्षी अभयारण्य। आपको सही कूट का चुनाव करना है। तो इसको देखिए, भारत के अंतर्गत प्रधान मध्याह्न रेखा ये आपको यहाँ पर दिख रही है। ठीक, अब आपको बताना है कि कौन कौन से पश्चिम में है या फिर कौन सा पूर्व में है, इसके हिसाब से सॉल्व होगा। तो यहाँ पर है अचानकमार अमरकंटक, ये छत्तीसगढ़ वाले क्षेत्र में। ठीक, यहाँ पर कौन सा है? पलामू टाइगर रिजर्व। यहाँ पर है नवाबगंज, बेसिकली लखनऊ और कानपुर के लगभग बीच में है। और यहाँ पर है कुनो पालपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, यह मध्य प्रदेश वाला हिस्सा। अब सवाल में क्या कहा गया है कि कौन कौन से इसके पश्चिम में अवस्थित हैं, कौन कौन से हैं? नवाबगंज, कुनो पालपुर और अचानकमार, ये भी है, ये भी है और ये भी है। जबकि पलामू की अगर हम लोकेशन को देखें तो पलामू यहाँ पर इसके पूर्व में आता है। ठीक है, पलामू को हम हटा दें, एक, तीन और चार किसमें है? ऑप्शन बी में एक, तीन और चार, ये सही है। चलिए अगली खबर, जैव विविधता से संपन्न छत्तीसगढ़ के हसदेव अरण्य क्षेत्र में खनन के विरोध में वहां के आदिवासी लगभग तीन महीने से ज्यादा समय से विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। सवाल क्या है? निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में दक्षिण से उत्तर की ओर जाने पर जैव विविधता में अपवाद रहित कमी देखी जाती है, ये स्टेटमेंट कहता है। दूसरा, विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर जैव विविधता में कमी आती है। तो यहाँ पर आपको एक बात पर गौर करना चाहिए कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, अपवाद रहित, ठीक, थोड़ा सा एक्सट्रीमिस्ट कथन है ये। तो भारत में दक्षिण से उत्तर की ओर जाने पर, अगर हम दक्षिण से इस तरह से उत्तर की ओर जाएंगे तो ऐसा कहा गया है कि अपवाद रूप से कमी आती है, तो ऐसा नहीं है। मतलब अगर हम पश्चिमी घाट का क्षेत्र को मान लें कि जैव विविधता से संपन्न है, दक्षिण की क्षेत्र में है, तो उत्तर की ओर आपको पता है कि Himalaya वाला रीजन भी बेसिकली ये वाला रीजन तो है ही हॉटस्पॉट, तो ये जो स्टेटमेंट है ये गलत हो जाएगा। अगला, विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर जैव विविधता में कमी आती है, ये बात सही है और ये कथन सही है। क्या है इसमें पूछा गया है, सही विकल्प पर चुनाव करना है, केवल कथन दो ही सही है, ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। चलिए अगली खबर, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस के मौके पर हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक जारी किया, जिसमें तमिलनाडु शीर्ष पर रहा है। तो सवाल क्या है, युग्मों पर विचार करना है आपको, बेसिकली मैचिंग वाला है, बताना है कौन सी नदी उसका कौन सा उद्गम स्थल है। कावेरी का ब्रह्मगिरी की पहाड़ियाँ, स्वर्ण रेखा छोटा नागपुर का पठार, शरावती पश्चिमी घाट और सुबनसिरी असम Himalaya. आपको बताना है कि कौन से युग्म सही है। पहले कावेरी को देखें, ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से निकलती है कि नहीं। ये पूरा मैप है जिसमें कई सारी यहाँ पर आपको लोकेशंस दिख रही होंगी। तो ये है कावेरी नदी, ब्रह्मगिरी की पहाड़ियाँ दरअसल यहाँ पर है जहाँ से ये निकलती है कावेरी नदी, ठीक, ये सही है। उसके बाद स्वर्ण रेखा कहा गया है छोटा नागपुर का पठार, तो ये वाला जो हिस्सा है बेसिकली झारखंड, झारखंड का, कुछ उत्तरी उड़ीसा का और कुछ उत्तर पूर्वी छत्तीसगढ़ का, और झारखंड का इसमें काफ़ी ज़्यादा हिस्सा शामिल होता है छोटा नागपुर के पठार में। तो स्वर्ण रेखा नदी आपको यहाँ पर दिख रही है, निकलती है, ये सही है। अगला क्या है, शरावती नदी, इसको देखें तो ये यहाँ पर है। और आपको एक और प्रसिद्ध क्षेत्र से जुड़ा हुआ नाम मालूम होगा, लिंगम नक्की जलाशय और जोग जलप्रपात इसी के अंतर्गत आते हैं। तो ये वाला जो स्टेटमेंट है ये सही है। अगला, सुबनसिरी असम Himalaya लिखा हुआ है, इसको देखें तो सुबनसिरी नदी यहाँ से निकलती है और ऐसे जाती है। तो बेसिकली सुबनसिरी नदी असम Himalaya से नहीं निकलती, ये ट्रांस Himalaya का हिस्सा है।
तो ये वाला जो स्टेटमेंट है ये गलत हो गया। तो चार जिसमें है वो हटा दीजिए, एलिमिनेट कर दीजिए, ये भी, ये भी, ये भी। कौन सा सही हो गया? ऑप्शन ए, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं एक अभ्यास के तौर पर 2018 में पूछा गया है एक सवाल, इसको देखें। तो मतलब कि हम जिन लोकेशंस को यहाँ पर मार्क करते हैं वो क्यों महत्वपूर्ण है, ये हमें समझना बहुत ज़रूरी है। तो पिछले सालों में जो भी इस तरह की खबरें हैं वो अक्सर पूछी जाती रही हैं। आप देखिए तो कभी-कभी समाचारों में उल्लिखित शहर और देश आपको मिलाना है। Aleppo Syria, Kirkuk Yemen, Mosul फिलिस्तीन, मजार शरीफ अफगानिस्तान। तो इसको मैप में देखें एक बार, अलेप्पो सीरिया में है या नहीं। ये है, देखिए ये है अलेप्पो, ये सीरिया का हिस्सा एकदम सही। यहाँ पर दिया हुआ है मोसुल और किरकुक, ये कहाँ पर है? ये है इराक में, ठीक। ये सही हो गया, ये और ये गलत हो गए। अब बचा है मज़ार शरीफ, इसको देखें, ये हिस्सा है मज़ार शरीफ का, ये वाला, ठीक। और ये अफगानिस्तान का हिस्सा है, ये वाली बात एकदम ठीक थी, यानी कि ये सही है। इसका अगर उत्तर आपको लगाना हो तो क्या है, जानते ही आप लोग, एक और चार, ऑप्शन बी, ठीक, अभ्यास के तौर पर। बाकी एक और अभ्यास प्रश्न जो आज के लिए है आपको बताना है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से झील जो है सागरी जल के कारण खारे हैं या खारा है? चिल्का झील, वेम्बनाड झील, पुलिकट झील और सांभर झील। तो आपको बताना है कि कौन सी झील सागरी जल के प्रभाव से यानी उसके कारण यहाँ पर खारा जल वहाँ पर मौजूद है। तो कमेंट सेक्शन में आपको इस सवाल का सही जवाब देना है। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में और इस अभ्यास प्रश्न को भी डिस्कस करेंगे। तब तक पढ़ते रहिए, इन सभी प्रश्नों का अभ्यास कीजिए। शुक्रिया।